तो चलिए दूस्तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं लौटी अनिमेशन फाइल के बारे में और यहां पर मैं आपको बता दो कि लोटी एक तरह की फाइल्स होती है जावा स्क्रिप्ट की जिसमें कि आपको अनिमेशन की सारे फाइल्स मिल जाते हैं जिस भी तरह कि आपको अनिमेशन चाहिए अपने अंड्रोइड अप्लिकेशन की लिए उस तरह के अनिमेशन आपको लोटी प्रोवाइड करत हो वहां पर कुछ अनिमेटिक दिखा के अप्लिकेशन में और ज्यादा तर यूवाई के जो काम्स होते हैं वहां पर भी आप इसको यूज करके अप्लिकेशन को एक लेवल तक बढ़ा सकते हो इसमें आपको दो मोड मिल जाते हैं जिसमें कि आप इसको अजिए ऑफलाइन य जो वीडियो आ रही है इसमें ये पार्ट टू है और टू में मैं इस इंटरफेस को इसलिए बताना चाहता हूँ क्योंकि आया दिन आज कल जो भी अप्लिकेशन आते हैं उसमें आप देखो कि एनिमेशन का कोई ना कोई पार्ट होता है इसलिए सबसे पहले जो एनिमेशन की बढ़ाते हुए उसमें हम लोग एक स्क्रीन को एड करेंगे और वहां पर लोटीन इमिशन को यूज करेंगे पचले यहां पर मैं अपना अकाउंट लॉगिन कर लेता हूँ अगर आपने अकाउंट बनाया होगा तो आप सेम उसी तरह से जैसे मैंने बताया था पिछली ब लॉगिन करने के बाद आप यहां देख सकते हो कि मेरे मैंने जितने भी प्रोजेक्ट यहां पर बनाया होंगे यह सर्ड यहां भीजबल होंगे तो अभी जस्ट एक ही प्रोजेक्ट यहां पर बना हुआ है जिसका नाम है टेस्ट वन तो यहां से हम इसे टेस्ट वन को खो तो यहां पर दो स्क्रीन थे जो मैंने इनिशली आपको बताया था हेलो वल्ड के प्रोग्राम में तो आज की इस वीडियो में हम लोग को लॉटी अनिमेशन के बारे में जाना है तो वो कैसी यूज करेंगा उसके लिए हम चलते हैं तो यहां जो स्क्रीन 2 है मेरा मैं स्क्री तो अब यहां पर हम लोग एक स्क्रीन दिखाएंगे जो आप लोडिंग होगा उसके बाद को ठर्डी स्क्रीन ओपन होगी तो यह जो स्क्रीन 2 है पहले तो इसका नाम हम यहां पर चेंज कर देते हैं या फिर से इन विजबल कर देते हैं ताकि मेरा फूल मोड में यहां प कांस में और सेटिंग्ज में चले जाएं सेटिंग्स में जाने के बाद आपको एक ऑपशन मिल जाता है इसमें एक ऑफशन आपको मिलेगा यहां पर कि यह आपको करने के बाद आपका यहां पर जो भी experimental जैसे कि कुछ extension जो है codler publish नहीं करती है जब तक कि वह test ना कर ले लेकिन at a time आप उसे check कर सकते हो कि क्या extension है तो यहां पर आपको वो सारे extension यहां पर देखने को मिल जाते हैं एक बार मैं इसे यहां पर refresh कर लेता हूँ कि यहां पर इसे फिर से open कर लेंगे यहां पर अब जब हम यहां पर आते नीचे तो आप देखो यहां पर एक experimental करके tab आपको यहां पर दिख रहा है जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो यह जो कुछ component है जिस पर अभी यहां कोड़र की टीम काम कर रही है इन extension पर तो आप इसे as यूज भी कर सकते हो बाकिके जो अपडेट्स होंगे इन future यह अपने जिस काटेट्री में होगा उस काटेट्री में दल देते हैं तो आप जस्ट इसे यूज कर के काम कर सकते हो अब ही जो बात कर रहे थे screen 2 पे तो यह नीचे का जो bottom section होता है जहां पे back arrow वगरा होता है phone screen का तो उसे कैसे आटाएंगे तो यहां पे बस आपको screen 2 के properties पे आना है अब जब हम नीचे जाएंगे तो हमें एक option दिखता है experimental properties जस्ट आपको इसे नीचे जाना है और नीचे जो दिख रहा है आपको navigation bar इसे untick कर देना है तो अब आपका जो यह screen है एकदम से full mode में display होगा और आप अगर चाहते हो कि यह जो उपड का network part होता है जिसको status bar बोलते हैं वह भी visible ना रहा है तो आप यहां से इसे tick कर दो तो यह पूरा का पूरा white screen आपका हो गया आपका animation play होगा पूरे का total screen पर play होगा उपर नीचे कुछ नहीं दिखने वाला ठीक है तो basically सारे apps में status bar तो होता ही है इसे हटाने की जुरूत नहीं है अगर आपको लगए हटाना है तो आप हटा सकते हो यहां से चलिए अब यहां पर हम लोग करने वाल है क्या है यहां पर loti file search करेंगे तो यहां आप जाके लिखो L O double T तो देखो यहां पर आ चुका है loti इससे हम लोग यहां पर drag कर देंगे यह ड्राइग कर दिया मैंने तो यह यह यहां पर आ का है अगर आप चाहते हो इसे कोई container में डाल के ड्रैग करें तो इससे सबसे अच्छा होता हमारे लिए इसे vertical container में डाल दें इसे तो जहां से vertical search करेंगे और यह जो vertical arrangement है इसे यहां पर drag कर देंगे ड्रैग करने के बाद इस लॉटी को उठा के यह यूटिलाइज कर लेगा साथी अब चलते हैं यहां पर लॉटी फाइल में लॉटी फाइल में भी हम लोग सेम चीज़ करेंगे जो fill height है और fill width है तो यह पूरे screen में आपके visible होगा और साथी साथ जो background है मेरा vertical arrangement का इसका background को हम कर देंगे transparent तो यह जो non color होता है हम इसे non fill करके transparent कर देंगे कि background में कुछ ना दिखे साथी साथ जो screen screen 2 है मेरा उसका भी background हम लोग transparent कर देंगे यहां पर none कर दिया यहां पर इसका भी background तो अब जो है screen पर से loti file दिखेगा जो भी loti file में extension देंगे तो चले यहां पर अब loti की website खोल लेते हैं यहां पर जैसे ही आप यहां पर लिखो लिखोगे loti जो मैंने यहां पर लिखा था तो यहां पर i button पर आप लिख करते हो तो देखो इस component के बारे में बता रहा है और विजबल कंपोनेंट डेट डिस्प्रे अनिमेशन और जीशन और जीप फाइल फ्राम और यूरल तो इस तरह से आप इसको यूरल के तो यहां पर अप्लिकेशन में दिखा सेकते हो अनिमेशन तो चलिए अभी यहां पर एक loti फाइल की जो website उसे खोल देते हैं loti यहां पर लिखना आपको अनिमेशन यह loti अनिमेशन आप यहां लिखोगे तो जो पहली website है इसकी है यहां पर आप ओपन कर लो यहां पर और यहां पर आपको लगबग सारी categories की animation आपको मिल जाती है यहां पर आप यहां अनिमेशन पर क्लिक करके recent पर आप क्लिक कर दीजिए यहां पर basically यह सारे जो animation यह बनते हैं adobe after effects में और वहां पर loti का एक plugin आता है जिसको आप इंस्टॉल करके आप इसके लिए animation custom भी आप बना सकते हो ठीक है तो by default यह कुछ लोग हैं जो बनाएं application और इसको यहां पर publish किये हुए इसमें कुछ आपको premium भी icons जो मिल जाते हैं जैसे यह स इसमें से अगर कोई हमको जैसे यूज करना loading screen के लिए तो वह हम कौन साइकन यूज कर सकते हैं तो एक हम यहां पर search कर लेते हैं loading के लिए तो जैसे मैंने loading के लिए हम पर search किया तो आप देखो यहां पर circular में और अलग-अलग तरह की loading screens जो है यहां पर animation के play होने लगे हैं यहां पर इसमें से कोई एक मैं यहां पर choose कर लेता हूं तो चली यह वाला जो animation है मैं यहां पर इसे चाहता हूं कि यह play हो यहां पर तो आप देखो यहां पर इसकी जो speed है अभी काफी ज़्यादा है तो थोड़ा से speed अगर कम करना आप चाहते हो तो यहां पर animation speed आपको दिख़रा है यह 1x पर जो की minimum था इसका अब यह 2x पर चला गया यह 2.5 पर और यह फिर 1x तो यह इससे ज़्यादा slow नहीं हो सकता क्यो कि यह minimum score पर यहां पर अगर background color आप चाहते हो इसका कुछ और फिल करना आप देख से देखो यहां पर अलग अलग background color आपको यहां पर मिल जा रहा है तो आप यहां पर इससे फिल कर सकता है चलिए मैं यहां पर white ही रखोंगा इसको और अब यहां पर आप इसका layer वेगर यहां पर आपको दिख रहा है तो यहां पर आप क्लिक कर दीजेंग करने के बाद आपको यहां पर एक बना ले ना होगा अपना एकाउंट तो continue with google प्रेख कर दीजिए अश्पति करने के बाद यहां पर आप अपना एकाउंट चूज कर लीजे चूंज करने के बाद अब आप यहां पे अपना बता दीजे कि आप किस तरह के हो designer हो developer हो या क्या हो आप यहां पे तो जस्ट मैं यह आप developer पर टीक करता हूं और let's go पर क्लिक कर देता हूं तो अब आप देख सकते हो तो यहां पे जो यह animation play हो रही है ठीक है यहां पर अब जाता हूं मैं यहां पर loti जेशन पर तो यहां जेशन पर आप क्लिक करते हो तो यह देखो आपको यहां पर save option आ जाता है तो चलिए इसे कर लेते हैं save होने के बाद यह जो है मेरा डाउनलोड में यहां पर आ जाएगा डाउनलोड ओपन करने के लिए कीबूड से Ctrl J प्रेस करूंगा यहां पर और आप देखो यहां पर यह डाउनलोड हो चुका है ठीक है तो पहले तो मैं इसे आपको करना और asset में जाना asset में जाने के बाद जो मैंने यहां पर डाउनलोड किया उसे मैं यहां पर कर दूंगा ड्रैग तो इसका जो नाम है न मैं पहले यहां पर थोड़ा सुधार लो मैं simple loading json लिखता हूं ठीक है यह और इसे copy कर लेता हूं इस नाम को और यहां से drag करके यहां पर upload कर देता हूं तो इस तरह से यह आपका जो है एक application के अंदर जो जो आप resource use कीजिएगा उसका यहां पर listing बनते जाता है asset में ठीक है तो asset में सबसे पहला मैंने एक asset डाला जिसका नाम है loading.json file ठीक है तो अब same नाम आपको यहां पर use करना होगा loti file के अंदर तो यहां पर जैसे हम click करते है loti file पे तो यहां source में देखिए blank पड़ा हूँ है तो source में जाके हम लोग यहां पर एक जो attachment मैंने भी जस्ट किया है वह यहां पर option available हो चुका है तो यहां पर loading जैसन पर click कर देंगे तो अब क्या होगा यह animation play होना start हो जाएगा लेकिन अभी क्या है कि यह loop लगा हुए मतलब की continue play होते रहेगा और visible है तो by default यह visible जैसे इस screen पर कोई आता है तो यह अपना visible true है इसका यहां पर अब यहां पर एक काम क्या कर सकते है कि अब हम को कुछ second के लिए screen यह दिखाना जैसे कि कुछ loading कराना बैकेंड में तो उतने देर के लिए यह screen आपका play हो तो वैसे conditions के लिए हम लोग क्या करेंगे यह यहां पर clock तो जो clock component है दूस्तो clock क्या करता है इसमें sensor के तरह काम करता है एक आप time interval set कर दो कि मुझे 4 seconds के बाद इस screen को दूसरे screen पर फेज़ देना तो यह clock आपको वहां टिक है यहां पर by default timer always fire इसको अंटिक कर देना है और टाइमर इनेबल में जो यह one second की यह अगर 1000 यहां पर लिखा हुआ है तो इसका मतलब हुआ one second यह millisecond में है ठीक है तो इससे हम यहां पर चार सेकेंट का time दे देते हैं तो इस तरह से चार सेकेंट का हो गया अब क्या होगा कि अगर इस screen पर योचर चार सेकेंट तक time अगर बिता देता है तो उसके बाद ही यह screen क्या होगी दूसरे screen को call करेगी ठीक है तो कुछ उस तरह से मुझे code अप करना होगा तो चलिए बैकेंट में चलती है इसका मैं यूज बताऊंगा आपको चलिए अभी basic यहाँ पर code कर लेते हैं तो सबसे पहले जो मेरा screen जो launch होगा वो होगा मेरा screen 2 क्योंकि screen 1 के बाद जो दूसरी screen आएगी वो है screen 2 ठीक है तो screen 2 को हम लोग यहाँ पर initialize पर जाएंगे कि जैसे screen 2 मेरा open हो ठीक है तो when screen 2 initialize ठीक है तो अब यहाँ पर मैं इसे यहाँ पर true करूंगा जो vertical arrangement है कि जैसे screen मेरा on होता है तो क्या होना चाहिए जो मेरा vertical arrangement है इसी के अंदर मेरा क्या था यह vertical parent हो गया और यह parent के अंदर ही मैंने animation file डाला हुआ है ठीक है तो अगर parent visible होगा मेरा तो यह भी visible होगा क्योंकि यह by default यहाँ पर visible है तो parent को मैंने क्या किया है यहाँ से invisible कर दिया और code के थूरू मैं इसे catch कर रहा हूँ कि जब मेरा screen in slice हो तब ही वो component visible होगा तो यहाँ पर वर्टिकल एरेजमेंट डॉट वीजिबल इसकल टू क्या लिख सकते हैं यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं true तो आप यहाँ बस true लिखो आप यहाँ पर attach कर दो तो जैसे screen in slice होगा तो आपका वर्टिकल एरेजमेंट जो है वो वीजिबल हो जाएगा अगर यह वीजिबल होता है तो आपका जो लोटी फाइल है वो भी इसके साथ वीजिबल हो जाएगा अब एक कोड हमें लगाना होगा कि अब जो है यह कितने देर तक दिखे तो उसके लिए मैंने आपको बताया था कि क्लॉक वाला जो सेंसर है यहाँ पर यूज कर सकते हैं तो क्लॉक वाला सेंसर हमारा यहाँ पर नीचे पड़ा हुआ है आप इस पर क्लिक करो और सबसे पहला जो कॉम्पोनेट है इसका वें टाइमर डू तो आप यहाँ पर ले लो कि आपने जो चार सेकेंड का टाइमर दिया है अगर वो हो जाता है तो क्या होना चाहिए तो यहाँ पर सिंपल सा चीज अग को यहाँ से भी ले सकते हो टेक्स की कंपनेंट है यह ओपन अनदर स्क्रीन जो है लोजिक आपको कंट्रोल में मिल जाती है तो एक बार आप इसको पूरा देख लो या फिर आप सिंपल यहाँ पर टाइप भी करोगे जैसे मुझे टेक्स्ट है मैंने टेक्स्ट लिखा यह टेक्स्ट ऊपर में आ गया तो इस तरह से आप इसमें कॉल कर सकते हो अब यहाँ पर मैं एक अलग सा स्क्रीन यह वूज करूंगा जैसे अभी स्क्रีन one screen two है और एक screen मैं यहां पर main करके लिखता हूँ जो कि मेरा main page होगा ठीक है तो यह main आ गया तो जैसे timer complete होगा तो automatic इस screen से मुझे main वाले screen पर भेज देगा तो एक screen यहां पर add कर लेता हूँ जिसका नाम मैं दूँगा main तो यह screen यहां पर add हो जाएगी यह आ चुकी यहां पर main करके जो screen है मेरी add हो चुकी है यहां पर अब यहां screen two पर चलता हूँ तो यह complete हो चुका है अब मेरा screen two जैसे ही इनी slice होगा तो यह animation play होगा और timer जो अपना काम करेगा timer काम करने के बाद automatic मेरे को screen जो अगला screen है main उस पर भेज़ देगा इससे पहले हम लोग यहां पर screen one जो set किये थी इसमें okay hello world वेगरा हम लोग लगाया थे तो इसको हम लोग simple हटा कि यहां पर splash screen जो और देते हैं चले से delete करता हूँ यहां पर इसका जो यह component है visible इसको सेम उसी तरह हटाएंगे जैसे मैंने कि अभी पहले screen में हटाया यहां पर save empty screen कर दीजिए यहां पर status बार वगरा कुछ नहीं दिखाना है यहां पर हम सब हटा देते हैं यहां पर हटाने के बाद experimental में जाके इसको भी मैं क्या गरदूंगा navigation बार कुछ नहीं चाहिए मेरा क्योंकि landing page जो एप का होता है उसमें आपका पुड़ा पूरा पूरा space यूज़ करता है आपका phone यहां पर इसको कर दूंगा फिल पैरेंट दोनों हाइट विद को और इसके अंदर कुछ आप इमेज यहां पर बाइंड कर सकते हो तो जो कि आपका a splash screen के लिए काम करेगा तो इसके लिए कुछ images मैं यहां पर देखके bind कर देता हूं चलिए asset में जाएंगे और upload asset पे click करूंगा तो यहां पर कुछ एक loading वाला जो screen होता है मैं यहां पर एक add कर देता हूं तो जस्ट यह मैं अपना एक logo है जो उसे add कर देता हूं यहां पर तो यह hacker.png के नाम से है ठीक है और यहां पर image बहाँ जब आप है तो यहां पर आपको मिल जाता है आइकन का height होता है तो पांसो बारा भी पांसो बारा पिक्सल यह हो गया लेकिन यह काफी ज्यादा बड़ा दिखरा है इसमें लेकिन चले लाइप रिव्यू में देखते हैं यह कैसा दिखता है और यहां पर जैसे clock किये तीन सेकंड हो जाती है तो यह अगले स्क्रीन पर भेज़ेगा तो उसके लिए थोड़ा से यहां पर code आपको करना होगा तो clock पर जाते हैं और timer जैसे ही होता है complete मतलब तीन सेकंड जैसे ही complete होता है तो क्या होना चाहिए open another screen यह component आएगा और यहां पर screen 2 आपका जो ह द्यान रखियेगा नहीं तो काम नहीं करेगा तो यहां पर capital है मेरा और screen 2 इस तरह से कुछ है तो जैसे timer complete होता है तो screen 2 को यह call कर देगा फिर screen 2 जो है अगले screen को call करेगी जो की है main to main पर थोड़ा सम कुछ design कर देता है ता कि पता चले कि हम लोग main screen पर आ चुके हैं तो यह आगे मेरा यहां पर vertical scroll और इसमें मैं कुछ label रख देता हूँ यहां पर label और इस label में लिख देता हूँ you are on the main screen ठीक है तो मुझे थोड़ा पता चले कि हम लोग कहां पर है कि स्क्रीन पर left alignment को आप कर दीजिए center और अगर पूरे content को आप चाहते हैं तो main screen पर जाईए और यहां पर left पर जाईए center और top alignment को कर दीजिए center उसके पास जो vertical आपने चूज किया इसका भी alignment कीजिए center और 20 तो you are on the main screen यह आपका आचुका है यहां पर ठीक है यहां पर यह हो चुका है मेरा और उपर में अगर main नहीं दिखाना चाहते हैं यहां पर लिखना चाहते हैं dashboard तो dshb-o-a-r-d यहां पर dashboard लिख दीजे तो dashboard आगे यह अगर आप नहीं चाहते हैं कि codler का जो option आता है कि share करना है by created by codler वगड़ा तो अगर आप हटाना चाहते हो तो जो option menu ऐसे आप अंटिक कर दो तो यह हट जाती है यहां पर लेकिन यह आपको जब live preview आप companion पर देखे हो तो यह दिखे तो चलिए इस application को टेस्ट करती है application मेरी complete हो चुकी है तो यहां पर करूंगा मैं टेस्ट पर क्लिक और connect to companion पर क्लिक करूंगा तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसका प्लेस्टोर में आपको application मिल जाता है वहां से आप इसे download करके check कर सकते हो तो चलिए मेरे पास application install है तो मैं उसे कर लेता हूँ connect यहां पर अपना phone का जो है on कर लेता हूँ campaign और phone को मैं remotely पहले ले लूँ अपने laptop पर तागे मैं आपको दिखा पाऊ जो भी चीजे हो रही है इसके लिए मैं जो application यह यूज कर रहा हूँ इसका नाम आपको मैं दिखा दू यहां पर अब जब question mark भी यहां पर click करते हो तो इसकी जो website है यह powersoft soft उसकी यह companion है जिसके तुरू मैं आपने mobile screen को system पर दिखा पा रहा हूँ ठीक है तो चलिए इसके तुरू मैं यहां पर wifi connection से यह code यहां पर display हो रहा है इसके तुरू मैं connect कर लेता हूँ इसकी आपको जुरूत नही कर रहा है तो यहां पर मैंने इसे scan कर लेता हूँ सकेन करने के साथ यह जो है मेरे phone को यहां पर इसने live कर दिया है यहां पर तो जो मैं application आपको बोल रहा था कि companion की application कोडलर की आती है play store पे यह companion का application जो आप पहले देख पा रहे हो वह चीज है यहां पर click करना है click करने के बा होने के साथ ही आपका यह process जो है आगे के तरफ बढ़ना start हो जाता है तो यहां पर कुछ codler के तरफ से आए कि companion fail हो चुका है message तो एक बार कोसिस करता हूं यहां से फिर से scan करने के आपको live दिखा सकों इसलिए मैं दोनों screen को एक साथ रख रहा हूं यहां पर जाएंगी यह हो चुका है और फिर यह देखते हैं कि क्या process हो रहा है तो यह अभी complete हो रहा है यहां पर आप देखो कि sending हो रहा है यहां पर process आपका तो wait कर लेते हैं जब तक यह 100% ना हो जाता है और 100% होने के साथ ही आपका यहां पर live preview start हो जाता है तो यहां पर देखो आपको कि you are on the main screen दिखा है ऐसा क्यों हो रहा है क्योंकि हम लोग direct main screen से companion start कर दिया है तो चलिए अब screen को यहां पर one पे shift करते है क्योंकि कोई भी application आप screen one पर click करके छोड़ देना उसके बाद automatic जो है main screen तक यह आपको लेकर आएगी तो चलिए screen one पर मैंने click कर दिया अब देखो मैंने जो बोला था पहले logo तो यह logo display हुआ लोगों का जैसे time और यहां पर खत्म होता है तो यह अगले screen को call करता लेकिन यहां पर कुछ जो है error आ रही है से देख लेता हूं यहां पर ठीक है तो इसमें एक option जो है lotty जो है lotty live screen में आपकी play नहीं होती है the codler companion is not currently able to show a live preview of the source file lotty not with the emulators ठीक है तो मैं इसे क्या करता हूं अभी just build कर लेता हूं तो चलिए आप export पे जाते हैं और save कर लेते हैं तो यह यहां पर apk file build हो जाता है तो मैं अपने phone में install करके आपको दिखा पाऊंगा कुछ कुछ complaint अभी codler के वैसे हैं जो आप इसे live test नहीं कर सकते हो ठीक है तो उसके लिए हम लोग इसे build करके टेस्ट कर लेंगे तो यहां पर apk मेरा इसे download करके मैं अपने phone में transfer कर लेता हूं तब जाक मैं यहां पर दिखा पाऊंगा ठीक है तो चली यहां पर पहले से save कर लूँ मैं यहां पर यहां पर यह से वो चुका आप देख सकत तो यहां पर और इसे मैं यहां पर इस से एडिट के थुरू अपने फोन में सेंड कर लेता हूं यहां पर से रिट मैंने रखा हुआ और यहां पर सो क्यूर कोड करके यहां पर इसे एक्सेस कर पाऊंगा तो इस तरह से आप अब भी अगर काम करते हो सिस्टम पर तो आप एक बार में आसानी से अब इसे अब इंस्टॉल करके हम लोग चेक करते हैं ठीक है तो यहां पर टेस्ट वन के नाम से क्योंकि मैंने प्रोग्राम का नाम टेस्ट वन दिया था तो इसे चेंज कर लेंगे यह देखिया मेरा Logo Display हुआ, Logo Display होने के बाद आपको देखिया क्याना स्क्रिन टूपerd ही और यहां पर धया चबशिशatoire कि तुछ प्रूषर हो रहा है अपको यह लॉटी चीच्राइन jaons क्या करें आई होगी और ऐसे ही कुछ वीडियो जो है मैं आपके लिए रोज लेके आऊंगा जो कोडलर पे अधारित है और अलग-अलग कंपोनेंट के बारे में होगी तो मुझे सपोर्ट करने के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आप लोगों के लिए ज्यादा से ज्यादा मदद कर सकूँ तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू